साथियों, आज हम एक कक्षा ग्यारह का नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसको, जिसका नाम है कोशिकांग या ऑर्गेनिल्स। कोशिकांग क्या होते हैं, ऑर्गेनिल्स जिनको अंग्रेजी में हम कहते हैं। तो कोशिकांग हमने जब भी कोशिका के बारे में पढ़ा था तो ये कहा था कि कोशिका द्रव्य में साइटोप्लाज्म में जितनी भी सजीव रचनाएं पाई जाती है, सजीव संरचनाएं पाई जा रही है, उन सजीव संरचनाओं को हम कोशिकांग कहते हैं। अब जो सब इसमें हम देखते हैं कि एक कोशिका में बहुत सारे कोशिकांग होते हैं, जिसमें कुछ बड़े भी होते हैं तो कुछ में बहुत छोटे-छोटे भी होते हैं। जैसे सबसे छोटे राइबोसोम होते हैं, केंद्रक होता है, हरित लवक, mitochondria, गोल्जी बॉडी, तो बहुत सारे कोशिकांग पाए जाते हैं। तो इनमें जो सबसे बड़े कोशिकांग है जिसके अपन बात करें तो सबसे बड़ा जो कोशिकांग है वो होता है हमारा केंद्रक, जिसको हम न्यूक्लियस कहते हैं, केंद्रक। और केंद्रक के बाद में नंबर आता है हरित लवक का, क्लोरोप्लास्ट, और हरित लवक के बाद में नंबर आता है mitochondria का, mitochondria. सबसे बड़ा कोशिकांग ओवरऑल देखें तो केंद्रक सबसे बड़ा कोशिकांग है। और केंद्रक, जैसे अगर केंद्रक हम इसको जब अपन इसको डिफाइन करते हैं तो हम ये कहते हैं कि केंद्रक एक जीवद्रव्य का पोर्शन है। तो <clears throat> हम ये कहेंगे कि नॉन साइटोप्लाज्मिक, ये एक नॉन साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल है और ये बाकी के हैं वो साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल है दोनों। हमने ये पढ़ा था कि साइटोप्लाज्म में mitochondria मतलब अन्य कोशिकाएं तो उसमें केंद्रक नहीं आता है, केंद्रक जीवद्रव्य में आता है। तो अगर ये पूछा जाए कि साइटोप्लाज्म का सबसे बड़ा कोशिकांग कौन सा है कोशिका द्रव्य का, तो हम उस स्थिति में आंसर देंगे हरित लवक। और यदि हमें ये पूछा जाए कि कोशिका में सबसे बड़ा कोशिकांग कौन सा है, तब हम आंसर देंगे केंद्रक, क्योंकि केंद्रक कोशिका द्रव्य का नहीं है, कोशिका द्रव्य में केंद्रक होता ही नहीं है। जब कोशिका द्रव्य में केंद्रक होता है तब हम उसको जीवद्रव्य कहते हैं। तो ये एक जीवद्रव्य का एक संपूर्ण कोशिका का सबसे बड़ा कोशिकांग है, जबकि साइटोप्लाज्म का सबसे बड़ा कोशिकांग हरित लवक होता है। ये एक नॉन साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनेल है। तो इस स्थिति में आप इसको सबसे बड़ा कोशिकांग केंद्रक है, हरित लवक और mitochondria, और सबसे छोटे हम राइबोसोम कोशिका में पाए जाते हैं। तो आज हम इनको स्टार्ट करने जा रहे हैं कोशिकांगों को। तो इसमें सबसे इम्पोर्टेंट मैं पहला जो कोशिका हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे हम mitochondria. mitochondria जिसको अपन कोशिका का पावर हाउस भी कहते हैं, mitochondria. इस तरह से इसको लिखते हैं, हिंदी में लिखते हैं इसको mitochondria. सबसे पहला कोशिका अंग हम mitochondria को पढ़ेंगे। ये mitochondria होता क्या है, इसकी मतलब किस तरह से इसका नाम दिया गया, तो देखो इसमें इसके देखें तो इसके दो शब्द है, एक तो माइटो, इसके दो शब्द छिपे हुए हैं, एक तो माइटो, माइटो का मतलब होता है थ्रेड, और थ्रेड का मतलब होता है सूत्र या धागा, और एक दूसरा इसका वर्ड है कॉन्ड्रियोन, कॉन्ड्रियोन, और कॉन्ड्रियोन का मतलब होता है कि ग्रेन्यूल, ग्रेन्यूल यानी ग्रेन लाइक, ग्रेन लाइक कण के समान। तो ये एक सूत्र के समान या एक कण के समान संरचना होता है, इस कारण इसका नाम दे दिया गया mitochondria. हिंदी में इसको कहें तो सूत्र कणिका, इसको हिंदी में क्या कहेंगे, सूत्र कणिका, सूत्र कणिका। ये इस तरह से लंबा या धागे के जैसे भी हो सकता है इस तरह से, और ये एक कण के समान भी हो सकता है। तो इसकी आकृति धागे के समान या कण के समान होने के कारण इसको नाम दिया गया है mitochondria या सूत्र कणिका। इसकी अगर अपन खोज की बात करें तो एक चीज़ और, एक जैसे कि mitochondria तो इसका एक प्लूरल शब्द है, जबकि इसका एक एक वचन हम देखें, एक वचन तो इसको माइटोकॉन्ड्रियोन कहते हैं। तो एक वचन इसका जो शब्द है वो माइटोकॉन्ड्रियोन शब्द है। एक वचन जो इसका शब्द है वो है माइटोकॉन्ड्रियोन। नेक्स्ट अपन देखते हैं इसके बारे में, इसकी खोज के बारे में। तो खोज में क्या हुआ कि एक साइंटिस्ट हुए थे कोलिकर। तो सर्वप्रथम साइंटिस्ट थे कोलिकर। इन कोलिकर ने क्या किया, कीटों की रेखित पेशियों और मुख्य रूप से कॉकरोच की इन्होंने पेशी देखी थी। तो कोलिकर साइंटिस्ट जब कीटों की रेखित पेशियों, रेखित पेशियों को अपन ऐच्छिक पेशियां भी कहते हैं, वॉलेंट्री मसल्स, ये हमारी इच्छा के अनुसार काम करती है। तो जो कीटों की ये रेखित पेशियों को देख रहे थे तो उनको कुछ विशेष संरचनाएं दिखाई दी। तो इन्होंने कोलिकर ने सर्वप्रथम कीटों की रेखित पेशियों में जो कॉकरोच को देखा था स्पेशली, उसमें mitochondria को सर्वप्रथम देखा तथा इसे सार्कोसोम नाम दे दिया, सार्कोसोम नाम दिया। ये काम किया कोलिकर ने। सार्कोसोम, सार्कोसोम ये सार्को वर्ड है, ये हमारे मांसपेशियों से संबंधित है, तो इस कारण मांसपेशियों में इसको जब पेशियों में देखा गया तो इसका नाम सार्कोसोम दे दिया। और ये कोलिकर नामक साइंटिस्ट ने, जिन्होंने कीटों के रेखित पेशियों को, वो ऐच्छिक पेशियों को देख रहे थे, तो उन्होंने इसी mitochondria जैसी संरचना को देखा, धागे जैसी संरचना को, कणिका जैसी संरचना को, और उन्होंने अभी mitochondria नाम नहीं दिया, उस संरचना को उन्होंने नाम दे दिया सार्कोसोम। फिर एक साइंटिस्ट आए फ्लेमिंग, इन फ्लेमिंग ने इसे fila कहा। फ्लेमिंग ने अभी जो संरचनाएं दिखाई दी इस संरचना को fila कहा। fila इसलिए कहा कि ये तंतुमय रचना थी। तंतुमय रचना का मतलब फिलामेंटियस, इसे तंतुमय धागे जैसी संरचना दिखाई दी, इस कारण फ्लेमिंग ने कहा कि ये तो fila है। कोलिकर ने उसको सार्कोसोम कह दिया और फ्लेमिंग ने उनको fila कहा। फिर एक साइंटिस्ट आए अल्टमान, अल्टमान, इन अल्टमान ने क्या किया, इन्होंने इसे bioplast कहा, bioplast. अल्टमान ने mitochondria को bioplast कह दिया। तो ये बायो यानी यानी जीव, प्लास्ट मतलब घिरी हुई संरचना थी, तो इसको bioplast नाम दे दिया। अतः महत्वपूर्ण बात ये थी कि फ्लेमिंग ने fila कहा और अल्टमान ने bioplast इनको कह दिया। फिर एक साइंटिस्ट आए कार्ल बेंडा, कार्ल बेंडा जिसको हम सी बेंडा भी कहते हैं, कार्ल बेंडा, इन साइंटिस्ट ने सर्वप्रथम इसे mitochondria नाम दिया। ये इम्पोर्टेंट बात है कि सबसे पहले mitochondria नाम किसने दिया था, तो वो कार्ल बेंडा थे, या जिसको हम सी बेंडा भी कहते हैं। इन्होंने सर्वप्रथम इसको mitochondria नाम दे दिया। लेकिन अगर अब हम खोज की बात करें कि अब हम खोज का श्रेय किसको दें, तो जो खोज का श्रेय जाता है वो मुख्य रूप से फ्लेमिंग व अल्टमान को दिया जाता है। इनको दोनों को इसकी खोज का श्रेय दिया जाता है कि उन्होंने इस पर काफ़ी अध्ययन किया था। फिर एक साइंटिस्ट थे एफ मिविस। एफ मिविस ने, क्योंकि ये तो सारा देखा गया था एक एनिमल में देखा गया था, कीटों के अंदर, तो पौधों में सबसे पहले किसने देखा, तो एफ मिविस थे। एफ मिविस ने सर्वप्रथम mitochondria को पादप कोशिका, और वो पादप कोशिका थी, एक प्लांट था निम्फिया, जिसको कहते हैं हम निम निम्फिया एल्बा, ये एक प्लांट था, वाटर लिली प्लांट जो जल में रहता है, निम्फिया एल्बा या निम्फिया पादप में इसको सबसे पहले देखा था। तो एफ मिविस ने सर्वप्रथम mitochondria को पादप कोशिका में देखा, और वो पादप कौन सा था, निम्फिया या निम्फिया एल्बा था। तो ये एक तरह से हमने इसकी पूरी खोज पढ़ी है। नेक्स्ट अपन देखते हैं कि अब देखिए, अपन इस तरह से देखिए तो mitochondria के बहुत सारे नाम हो गए। तो mitochondria के जो अन्य नाम है अभी तक वो कौन-कौन से दिए गए, तो हमने अभी तक देखो इनको सार्कोसोम का, सार्कोसोम भी इनको कहा, अभी अभी इसको हमने फ्लेमिंग ने fila भी कहा, अल्टमान ने इसको क्या कहा, bioplast भी कह दिया, और इसके अलावा भी इसके बहुत सारे नाम दिए गए। जैसे एक रंजक आता है फ्यूसिन, फ्यू सीनोफिलिक फिलिक पार्टिकल, इसको फ्यूसिनोफिलिक पार्टिकल भी कहते हैं। ये एक क्षारीय रंजक आता है, डाई आती है, उस डाई को डालने पर mitochondria अभिरंजित हो जाते हैं, अर्थात ये फ्यूसिन डाई को ग्रहण करते हैं, इस कारण इसको कहते हैं फ्यूसिनोफिलिक पार्टिकल भी mitochondria को नाम दिया गया। इसके अलावा इनको एक नाम और दिया गया प्लास्टोसोम, प्लास्टोसोम भी इनको नाम दिया गया। इनको एक नाम वर्मी वर्मिक्यूलिज, वर्मिकुलिज भी इनको नाम दिया गया। इनको प्लाज्मोसोम भी कहा गया, प्लाज्मोसोम भी नाम दिया गया। इनको कॉन्ड्रियो, कॉन्ड्रियोसोम भी इनको कहा गया। इसके अलावा इनको कॉन्ड्रियोप्लास्ट, कॉन्ड्रियोप्लास्ट। तो ये सारे इनके नाम हैं mitochondria के अन्य नाम। सार्कोसोम जो मसल्स में देखे, फिलामेंट जो तंतुमय है, अल्टमान्य bioplast का, फ्यूसिनोफिलिक पार्टिकल जो फ्यूसिन रंजक से विरंजित हो जाते हैं, प्लास्टोसोम मतलब बॉडी है जो कि कोशिका द्रव्य में पाई जा रही है कण के समान, वर्मिकुलिस का मतलब है ये वर्म लाइक होते हैं, वर्म लाइक, इस तरह से वर्म लाइक होते हैं। प्लाज्मोसोम ये प्लाज्म की एक बॉडी है, कॉन्ड्रियोसोम या कॉन्ड्रियोप्लास्ट भी इसको कहा गया। लेकिन इसको जो सबसे सर्वमान्य नाम है इसका, वो नाम हम जो सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं वो इस्तेमाल करते हैं mitochondria. ये नाम इनका हम बहुत कम इस्तेमाल करते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट जो नाम है हम उसका इस्तेमाल कर रहे हैं mitochondria का, तो ये अपन इनका इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा जैसे इसको हम पावर हाउस भी कहते हैं, power house of cell या पावर प्लांट भी कहते हैं, power plant of cell. तो पावर हाउस भी कह देते हैं इनको, कोशिका का शक्ति गृह या पावर प्लांट भी कह देते हैं। तो जो हमारे जो mitochondria होते हैं कोशिका के शक्ति गृह कहलाते हैं। तो हम इसके कार्य में आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट पढ़ते हैं हम mitochondria की उपस्थिति या हम्म, एक इसके अंदर अपन और देख लेते हैं कि एक साइंटिस्ट हुआ था मिकेलिस। मिकेलिस ने क्या किया, सर्वप्रथम एक रंजक लिया उन्होंने जेनस ग्रीन बी से इसे अभिरंजित किया और श्वसन में mitochondria के महत्व को समझाया। मतलब मिकेलिस थे, इम्पोर्टेंट साइंटिस्ट थे, इन्होंने इम्पोर्टेंट बात ये बताई कि इन्होंने एक तो जेनस ग्रीन बी एक डाई आती है उसको इससे विरंजित कर लिया, और हम जानते हैं कि श्वसन के लिए mitochondria बहुत ज़रूरी है। तो ये जो बात बताई ये सबसे पहले मिकेलिस ने बताई थी कि श्वसन में mitochondria महत्वपूर्ण होते हैं, बिना mitochondria के श्वसन ऑक्सी श्वसन है वो पूरा नहीं होता है। और mitochondria ही ऐसा एक कोशिकांग है जिसको हम अभिरंजित किए बगैर सूक्ष्मदर्शी से नहीं देख पाएंगे। तो mitochondria ऐसा कोशिकांग है जिसको हम अभिरंजित जब नहीं करेंगे तब तक इस कोशिकांग को सूक्ष्मदर्शी की सहायता से हम नहीं देख पाएंगे। नेक्स्ट अपन पढ़ लेते हैं mitochondria की संख्या के बारे में या उपस्थिति ले लें पहले। उपस्थिति तो ये कहाँ, उपस्थिति का मतलब occurrence किस किस में mitochondria उपस्थित रहते हैं। तो mitochondria जो सभी जो यूकैरियोट कोशिकाएँ होती है, सभी पादप और जंतु कोशिकाएँ होती है उसमें पाए जाते हैं। केवल जो प्रोकैरियोट कोशिका है, प्रोकैरियोट कोशिकाएँ परिपक्व आरबीसी, हमारे जो आरबीसी होती है रेड ब्लड सेल, और जो चालनी नलिकाएँ होती है पौधों की, इनके अंदर ये एब्सेंट रहता है, इनके अंदर mitochondria नहीं पाई जाती हैं। इसके अलावा ये सभी जो यूकैरियोट कोशिकाएं हैं, यूकैरियोट सेल, उसके अंदर ये प्रेजेंट रहता है, उपस्थित रहता है। नेक्स्ट अपन इसकी बात करते हैं इसकी संख्या के बारे में। mitochondria की संख्या या जो नंबर्स हैं, तो mitochondria की संख्या है वो उपापचयी क्रियाओं के आधार पर, उपापचयी क्रियाओं पर निर्भर करती है, निर्भर करती है। एक कोशिका में mitochondria की संख्या कितनी होगी ये उसकी मेटाबॉलिक जो रिएक्शन है उपापचयी क्रियाओं पर निर्भर करती है। अगर अधिक उपापचयी क्रियाएं होती है, अधिक उपापचयी क्रियाएं, अगर अधिक उपापचयी क्रियाएं होगी तो ऊर्जा की जरूरत ज़्यादा होगी, तो वहाँ पर अधिक mitochondria पाए जाएंगे। अगर कम उपापचयी क्रियाएं होगी तो उसमें कम mitochondria पाए जाएंगे। तो सीधी सी बात है कि जिन कोशिकाओं में उपापचयी क्रियाएं बहुत ज़्यादा चलती है, अधिक उपापचयी क्रियाएं होती है, या वो अधिक एक्टिव या सक्रिय रहकर काम करती है या बिना थके बिना रुके काम करती है, तो ऐसी कोशिकाओं में mitochondria की संख्या सबसे ज़्यादा होती है। जैसे उड़न पेशियाँ होती है, हृदय होता है, यकृत होता है, किडनी होती है, तो ये बहुत ज़्यादा काम करती है, उपापचयी क्रियाएं इनमें बहुत ज़्यादा होती है, तो इस कारण से इनमें mitochondria की संख्या भी सबसे ज़्यादा पाई जाती है। तो सीधी सी बात है कि उपापचयी क्रियाएं ज़्यादा चलेगी तो mitochondria ज़्यादा होगा, उपापचयी क्रियाएं कम होगी तो उन कोशिकाओं में mitochondria भी कम पाया जाएगा। तो इसमें mitochondria एक mitochondria से लेकर लाखों की संख्या तक mitochondria कोशिकाओं में पाए जा सकते हैं और सेल में इनकी संख्या अलग-अलग होती है। कोशिकाओं में mitochondria की संख्या अलग-अलग पाई जाती है। जैसे कुछ इसके विशेष अपन बात कर लेते हैं विशेष तथ्यों के बारे में। तो एक शैवाल है क्लोरेला, एक क्लेमाइडोमोनास और माइक्रोस्टेरियाज जैसे शैवालों में एक mitochondria पाया जाता है। एक mitochondria, ये याद रखिएगा। क्लोरेला, क्लेमाइडोमोनास, माइक्रोस्टेरिया जैसे शैवालों में एक mitochondria पाया जाता है। एक ट्रिपेनोसोमा, ये प्रोटोजोआ है, इसमें भी एक mitochondria पाया जाता है। इसमें भी एक mitochondria होता है ट्रिपेनोसोमा। एक, एक प्रोटोजोआ है जो कि निद्रा रोग का कारण बनता है, तो इसमें भी एक mitochondria पाया जाता है। एक अमीबा है chaos, chaos amoeba, chaos, chaos, ये एक इसको अपन बहुत बड़ा अमीबा है जिसको जेंट इसको अमीबा कहते हैं, या बहुत बड़ी साइज का ये एक अमीबा है। तो जेंट अमीबा है ये। तो इसके अंदर लगभग देखा गया है कि इसमें पचास हज़ार तक भी mitochondria पाए जाते हैं। तो इसमें बहुत अधिक संख्या में mitochondria, जो एक अमीबा प्रजाति का एक बड़ा अमीबा है जिसमें पचास हज़ार तक भी mitochondria पाए जाते हैं। इसके अलावा <clears throat> जैसे हमारी यकृत कोशिकाएं, उसमें भी mitochondria की संख्या ज़्यादा होती है। और एक चीज़ और है कि जंतुओं में हमेशा mitochondria पादपों से ज़्यादा मिलेगा। पादपों में mitochondria कम होते हैं, जंतुओं की कोशिका में mitochondria ज़्यादा पाए जाएंगे, क्योंकि जंतुओं की कोशिकाएं वो उपापचयी दृष्टि से ज़्यादा सक्रिय होती है। इसके अलावा <clears throat> जो उड़न पेशियाँ होती है, फ्लाइट मसल्स, जिससे पक्षी उड़ते हैं या कीट उड़ते हैं, तो उन फ्लाइट मसल्स में पाँच लाख तक भी mitochondria पाए जाते हैं और ये सर्वाधिक संख्या मानी जाती है, सर्वाधिक संख्या। तो सर्वाधिक संख्या में जो mitochondria होते हैं वो उड़न पेशियों में या फ्लाइट मसल्स के अंदर पाए जाते हैं, जो कि सबसे ज़्यादा mitochondria इसी के अंदर मिलेंगे।
इसके अलावा जैसे अगर अपन बात करें कि हमारे आरबीसी के अंदर तो होता ही नहीं है, आरबीसी के अंदर तो कहा कि हमने एक भी mitochondria इसमें नहीं पाया जाता है। एक कोशिका में कितने mitochondria होंगे तो उनको सभी को सम्मिलित रूप से, तो हम ये कह सकते हैं कि एक सेल के सभी mitochondria को सम्मिलित रूप से कॉन्ड्रियोम कहते हैं। ये याद रखिएगा। एक कोशिका में कितने mitochondria होंगे उन सबको मिलाकर सम्मिलित रूप से हम उनको माइट ये कॉन्ड्रियोम कहेंगे, कॉन्ड्रियोम। तो ये ध्यान रखिएगा, उड़न पेशियों में सबसे ज़्यादा mitochondria देखे गए हैं, सबसे ज़्यादा उड़न पेशियों में पाए जाते हैं। और जब बिल्कुल भी नहीं होता है तो इसमें आरबीसी, प्रोकैरियोट और चालनी नलिकाएँ होती है। तो ये हमने इसकी संख्या पढ़ी है। <clears throat> Mitochondria को हम इसका पृथक कैसे करें, पृथक्करण, इसको हम एक कोशिका से अलग कैसे करें, तो इसके लिए एक, एक प्रभाजन होता है या एक अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूगेशन होता है, अल्ट्रा सेंट्रीफ्यूगेशन। तो इस विधि के द्वारा हम इसको आसानी से अलग कर सकते हैं। इसको एक मशीन आती है, इसको अंदर राउंड के अंदर इसको घुमाकर mitochondria को हम अलग कर सकते हैं। तो ये संख्या की बात है, पृथक्करण की बात करते हैं। अब इसके हम शेप की बात कर लेते हैं। शेप यानी इसकी आकृति की, कि mitochondria की आकृति आखिर कैसी होती है शेप की। तो mitochondria की जो आकृति होती है वो अलग-अलग प्रकार की होती है, भिन्न-भिन्न प्रकार की होती है, भिन्न-भिन्न प्रकार की आकृति होती है। और इसकी आकृति है वो कोशिका किस तरह की है या उसकी क्रियात्मक अवस्था कैसी है, उस अवस्था पर इसकी आकृति निर्भर करती है। तो इसकी आकृति के अंदर जैसे ये तंतुमय हो सकता है, फिलामेंटियस, फिलामेंटियस आकृति का हो सकता है। इसके अलावा ये कणिका, कणिकामय हो सकता है, कणिका के आकार का हो सकता है, जिसको अपन ग्रेनुलर बोलते हैं, ग्रेन्युलर। इसके अलावा ये मुग्धाकार भी हो सकता है, जिसको अपन कहते हैं क्लब शेप्ड, क्लब शेप्ड भी इसको कह सकते हैं। तो तंतुमय तो हो गया इस तरह से धागे के समान, कणिकामय हो गया ग्रेन लाई के कण के समान, और मुग्धाकार हो गया इस तरह से ये जो संरचना होती है ये मुग्धाकार होती है। तो क्लब सेम जैसी संरचना में ये अलग-अलग आकृति के ये पाए जाते हैं। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं इसके mitochondria की आकृति होगी। अब इसकी बात कर लेते हैं अपन इसकी आकार के बारे में, साइज के बारे में। तो mitochondria का साइज भी है वो भिन्न भिन्न प्रकार का होता है, कोशिकाओं में भिन्न भिन्न प्रकार के होते हैं। यीस्ट सेल, यीस्ट जो कोशिकाएं होती है, कवक होता है, यीस्ट कोशिका में सबसे छोटे mitochondria पाए जाते हैं। ये इंपॉर्टेंट बात याद रखिएगा, सबसे छोटे mitochondria पाए जाते हैं। जबकि एक मेंढक है जिसका नाम है राना, राना पी पी पीपीएंस, राना पीपीएंस की जो अंडकोशिका होती है, अंडकोशिका में सबसे बड़े mitochondria पाए जाते हैं। तो सबसे छोटे mitochondria आकार में वो तो यीस्ट कोशिका में होते हैं, और सबसे बड़े mitochondria राना पीपीएंस की अंडकोशिका के अंदर पाए जाते हैं। तो ये इसकी साइज़ के बारे में है। और अगर हम इसका जीवन काल के बारे में पढ़ें कि इसका लाइफ पीरियड कितना होता है, तो लगभग एवरेज अपन देखें तो पाँच से लेकर दस दिन तक इसका सामान्यतः जीवन काल नॉर्मली पाया जाता है। तो आज के हम वीडियो में हमने इसके कुछ mitochondria के बारे में, इसका जो हमने इसके शब्दों को पढ़ा है कि और इसकी खोज के बारे में अपने देखा है। खोज के के बाद में हमने इसको किस तरह से कौन-कौन से वैज्ञानिकों ने इसका क्या-क्या नाम दिया वो पढ़ा है। इसके बाद इसके कुछ अन्य नाम पढ़े हैं, इसकी उपस्थिति पढ़ी है कि किस किस में पाया जा रहा है। इसके अलावा इसकी संख्या को पढ़ा है, इसके पृथक्करण के बारे में, फिर इसके, इसकी आकृति के बारे में और इसके आकार और जीवन काल के बारे में हमने इसका अध्ययन किया है। और नेक्स्ट वीडियो में हम mitochondria की संरचना के बारे में पढ़ेंगे। तो ये संरचना कैसी होती है, तो इसको विशेष रूप से अपन इसका डायग्राम बना के संरचना को समझेंगे।